क्वेश्चन है आपका, कोई पिता अपने पांच पुत्रों को अधोपतत रीति से द्रव्य देता है तो वे अपने सबसे छोटे पुत्र को कितना देता है? तो बड़े पुत्र को 145 दिया, उसके बाद 100, उसके बाद 64, उसके बाद 37। तो पांचवें पुत्र को कितने रुपए देगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं, सबसे पहले वाले लड़के को 145 रुपये दिए, तो फर्स्ट को यहाँ पर 145 रुपये दे दिए। तो सेकंड को कितने दिए? सेकंड को 100 रुपये दिए, मतलब ये 45 रुपये यहाँ पर कम दिए। तो थर्ड वाले लड़के की यहाँ पर हम बात करते हैं, तो थर्ड वाले लड़के को यहाँ पर 64 रुपये दिए, तो 100 में से इसे घटाते हैं तो कितने रुपए कम दिए? 36 रुपये यहाँ पर कम दिए। अब फोर्थ नंबर लड़के की हम बात करते हैं, तो इसको यहाँ पर 37 रुपये दिए, जिसको हमें 64 में से घटाते हैं तो कितने रुपए कम दिए? तो यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा? 27 आ जाएगा। तो 27 रुपये यहाँ पर कम दिए। तो आगे हम देखते हैं, जो आपका 45 है, 36 है और 27 है, ये अधोपतत रीति से दिया गया है। मतलब ये 45 को हम क्या लिख सकते हैं? 9 पंजे 45 लिख सकते हैं। 36 को हमें 9 चौके 36 लिख सकते हैं और ये 27 को हमें 9 तिया 27 से लिख सकते हैं। मतलब ये सबसे पहले 9 को 5 से गुणा करके घटाया, उसके बाद में 9 को 4 से गुणा करके घटाया, उसके बाद में 9 को 3 से गुणा करके घटाया। तो पांचवें में हम क्या करेंगे, जो आपका 37 है उसमें से 9 को 2 से गुणा करके घटाएंगे। तो 37 में से अगर हमें 18 को माइनस करेंगे तो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा? 19 आपको प्राप्त हो जाएगा। तो 19 रुपये यहाँ पर देगा पिता अपने पांचवें पुत्र को, और ये आपको ऑप्शन नंबर डी में गिवन है, तो डी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, कितने त्रिभुज है दिए गए फिगर में, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो आपका शीर्ष है उससे खींची गई रेखाएं जो आपका आधार है उसको कितने भागों में बांटती है, ये सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे। तो ये आपका 1 2 3 4 5 कितने भागों में बांटती है? 5 भागों में बांटती है शीर्ष से खींची गई रेखाएं। अब सबको आपस में जोड़ देंगे तो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा? 1 और 2 3, 3 और 3 6, 6 और 4 10, दस और पाँच पंद्रह। तो कितने त्रिभुज हो गए यहाँ पर? ये आपके पंद्रह त्रिभुज हो गए। और इसी प्रकार से आपको अगर ये नेक्स्ट आकृति गिवन हो जिसमें आपके शीर्ष से खींची गई जो रेखाएं हैं वो आपके ज़्यादा हो तो कैसे त्रिभुज निकालेंगे? अगर इस इस तरह का फिगर हो तो आपके शीर्ष से खींची गई रेखाएं आधार को कितने भागों में बांटती है वो काउंटिंग करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब सबको आपस में जोड़ देंगे तो एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस। तो टोटल कितने त्रिभुज बन जाएंगे? इस वाली आकृति में आपके इक्कीस त्रिभुज बन जाएंगे। तो सिंपल सा याद रखना है, शीर्ष से खींची गई रेखाएं जो आधार है उसको कितने भागों में बांटती है उनको लिखकर उनको आपस में जोड़ देंगे। क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको एक सर्किल गिवन है, इस सर्किल के अंदर एक सर्किल और बनाया गया है जिसमें आपको यहाँ पर मान यहाँ पर फाइंड आउट करने हैं। जो क्वेश्चन चिन्ह है वहाँ पर कौन सा मान आएगा ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। इसके लिए नीचे आपको चार ऑप्शन भी गिवन है, तो इसे हमें सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं संख्याएं यहाँ पर पाँच और चार लिखी है और बीच में इनके एक लिखा है। अगर पाँच में से चार को घटा दें तो संख्या कितनी प्राप्त हो जाएगी? एक प्राप्त हो जाएगी। सिमिलरली सात में से अगर तीन को घटा दें तो संख्या कितनी प्राप्त हो जाएगी? चार प्राप्त हो जाएगी। लेकिन आपको प्राप्त कितना करना है? चौंसठ प्राप्त करना है। तो चार का अगर क्यूब कर दें तो चार चौके सोलह और सोलह चौके चौंसठ, तो चौंसठ आपको प्राप्त हो जाएगा। सिमिलर नीचे हम कंडीशन लगाएंगे, आठ में से दो को घटाएंगे तो संख्या आपको छः प्राप्त होगी। छः का हम क्यूब करेंगे तो संख्या कितनी प्राप्त हो जाएगी? छः छंग छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस को छः से गुणा करोगे तो आपको दो सौ सोलह प्राप्त होगा। सिमिलर ग्यारह में से आठ घटाओगे तो तीन बचेगा। तीन का अगर आप क्यूब करोगे तो संख्या आपको सत्ताईस प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन चिन्ह है वहाँ पर कौन सी संख्या आएगी? दो सौ सोलह आएगी, जो कि हमें ऑप्शन नंबर ए फोर में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका रिक्त स्थान पर ये कौन सा पद आएगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। इसके लिए आपको यहाँ पर एक नंबर सीरीज गिवन है जिसमें आपका यहाँ पर एक नंबर मिसिंग है जो कि आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो हम सबसे पहले संख्याएं लिखते हैं एक सौ इक्कीस, एक सौ तेईस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ उनचालीस, एक सौ छप्पन और उसके आगे खाली स्थान है। तो एक सौ इक्कीस से आपको एक सौ तेईस पर जाना है तो कितना जोड़ना पड़ेगा? आपको यहाँ पर दो जोड़ना पड़ेगा। सिमिलरली एक सौ तेईस से आपको एक सौ अट्ठाईस पर जाना है तो कितना जोड़ना पड़ेगा? पाँच जोड़ना पड़ेगा। एक सौ अट्ठाईस से आपको एक सौ उनचालीस पर जाना है तो कितना जोड़ना पड़ेगा? आपको यहाँ पर ग्यारह जोड़ना पड़ेगा। और एक सौ उनचालीस से आपको एक सौ छप्पन पर जाना है तो कितना जोड़ना पड़ेगा? सत्रह आपको जोड़ना पड़ेगा। और एक सौ छप्पन से आपको खालिस्तान वाली संख्या पर जाना है तो कितना जोड़ना पड़ेगा? ये आपको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हमने दो जोड़ा, उसके बाद पाँच जोड़ा, ग्यारह जोड़ा और सत्रह जोड़ा। तो ये सभी कैसी है? अभाज्य संख्याएं हैं। तो दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह और सत्रह के बाद में अभाज्य संख्या कौन सी हो जाएगी? आपकी उन्नीस हो जाएगी। उन्नीस के बाद में तेईस हो जाएगी। तो दो का हमने यूज किया, तीन को हमने छोड़ दिया, पाँच का हमने यूज किया, सात को हमने छोड़ दिया, ग्यारह का हमने यूज किया, तेरह को हमने छोड़ दिया, सत्रह का हमने यूज किया, उन्नीस को हम छोड़ देंगे। तो संख्या कौन सी यूज करेंगे? तेईस हम जोड़ेंगे। तो एक सौ छप्पन में हमें कितना जोड़ेंगे? तेईस जोड़ेंगे। तो छः और तीन कितना हो जाएगा? नौ हो जाएगा। पाँच और दो कितना हो जाएगा? सात हो जाएगा। एक का आप एक हो जाएगा। तो संख्या आपकी बन जाएगी एक सौ उन्यासी बन जाएगी, जो कि आपको ऑप्शन नंबर फोर में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ही हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, जिस प्रकार माँ बच्चे से संबंधित है उसी प्रकार बादल किससे संबंधित है, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो आप सभी जानते हैं एक माँ होती है, वो बच्चे को जन्म देती है। क्या करती है? बच्चे को जन्म देती है। उसी प्रकार जो आपके बादल होते हैं वो किसको जन्म देते हैं? वो आपके वर्षा को जन्म देते हैं। मतलब ये जो ज़मीन पर जो वर्षा होती है वो किसके द्वारा होती है? बादलों के द्वारा होती है। तो वर्षा यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।